इसका कलर भी दूसरा है एंड फ्रेग्रेंस भी। हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? दोस्तों, ऑनलाइन शॉपिंग आज के युग का ट्रेंड है। चाहे हमें कुछ भी लेना हो हम ऑनलाइन से ही ऑर्डर करते हैं। हम पास के दुकान में जाने का कष्ट नहीं उठाते हैं। चाहे हमें सेफ्टी पिन भी लेना हो हम वो भी ऑर्डर कर देते हैं।
बिल्कुल सही बोला आपने।
मुझे भी बहुत ज्यादा पसंद है ये ट्रेंड और मैं ऑनलाइन से skin and hair care product लेना पसंद करती हूँ क्योंकि ये ऑफलाइन में अवेलेबल नहीं होता। और ऑनलाइन शॉपिंग के लिए अभी फिलहाल दो ही शॉपिंग कंपनी के ऊपर हम भरोसा कर सकते हैं। पहला है अमेज़न एंड दूसरा है flipkart. और रिसेंटली मैंने mamaearth onion hair range लिया था और ये रहा इसका रिव्यू, चाहो तो देख सकते हो।
ओके।
एंड मेरे रिकमेंडेशन पे मेरी मासी और मामी ने भी लिया था इसको, बट कोइंसिडेंटली हम सब ने अलग अलग शॉपिंग ऐप से इसको ऑर्डर किया था। मैंने किया था अमेज़न से, मेरी मासी ने किया था flipkart से एंड मामी ने किया था स्मिटन से। हम तीनों ने ही mamaearth का प्रोडक्ट लिया है तो हम तीनों का प्रोडक्ट तो सेम ही होना चाहिए, पर ये तीनों प्रोडक्ट सेम नहीं है।
Yes.
मैं आपको दिखाती हूँ। आप लोगों को video देख के अंदाजा लग ही चुका होगा कि ये 3 नो ऑयल जो है इसका कलर अलग है और इसका परफ्यूम भी बिल्कुल अलग है, एकदम नवरत्न ठंडा ठंडा कुलकुल जैसा।
मगर क्यों?
और ये नंबर 1 एंड ये नंबर 2 है जिसमें मैंने नंबरिंग नहीं किया है, ये दोनों बिल्कुल सेम है। एंड दोस्तों, नंबर 3 बॉटल का mamaearth का ब्रांडिंग भी बहुत ही डल है और इसे यूज करके हेयर भी बहुत ही चिपचिप हो जाता है। बट आप लोगों ने अगर रिव्यू वाला video देखा होगा तो मैंने उस video में बोला था इसे यूज करके मैं भूल ही चुकी थी कि मैंने बालों पे ऑयल यूज किया है और ये ऑयल तो चिपचिप बिल्कुल भी नहीं करता, पर इसका कहानी तो बिल्कुल ही अलग है। इसका कलर बहुत ही ज्यादा डार्क है एंड फ्रेग्रेंस भी बहुत अलग है और मुझे ये बहुत ही अच्छे से समझ आ रहा है कि ये प्रोडक्ट ठीक नहीं है। और दूसरी ओर ये दोनों बिल्कुल सेम है। और दोस्तों, इस ऑयल को flipkart से ऑर्डर किया गया था तो इससे क्या समझू, ये प्रोडक्ट फेक है और flipkart fake product सेल करता है। एंड अगर आप लोगों के भी साथ कभी ऐसा हुआ है तो प्लीज कमेंट में बताना क्योंकि मेरे लिए ये जानना जरूरी है। सो दोस्तों, आज यहीं तक। पसंद आया तो video को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि इस चैनल में genuine product review and compare video आता ही रहता है।